हलो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमूल वचन आज मैं आपको बताने वाली हूँ आखों की खुबसूरती के लिए घरेलू समाधान आईए चान लेते हैं इसके बारे में आखों की सुंदरता को बरकरार रखने के लिए लोग बाजारी प्रोडक्ट का इस्तमाल करते हैं लेकिन इन प्रोडक्ट में मौझूद क्यामिकल्स आपकी आखों के लिए हानिकारक हो सकते हैं इसलिए क्यामिकल्स वाले प्रोडक्ट का इस्तमाल करने से बचना चाहिए गर आपकी आँखों को स्वस्थ और सुन्दर्ता को बढ़ाने में मदद करते हैं और इनसे कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं तो आए जानते हैं किचर में मौझूद उन छीजों के बारे में जो आपकी आँखों को सुन्दर बना देते हैं एलोवेरा, आखों के खराब लगने की वज़े से आपकी खुबसूरती कम हो जाती है, इसके लिए एलोवेरा फाइदेमंद होता है, इसका इस्तमाल करने के लिए एलोवेरा जल का सुमाल किया जा सकता है, एलोवेरा जूस या एलोवेरा जल की आइस क्यों बना कर आखों की लगाने से ये बेजान से सुन्दर दिखने लगती है खीरे में एंटी एजिंग गुण होते हैं जो बड़ती उम्रे के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं आखों के पास की जुर्यों को दूर करने के लिए खीरे का इस्तमाल किया जा सकता है इसके लिए खीरे का को कम करने में मदद करते हैं इसका इस्तिमाल करनी के लिए आलू को कद्दुकस करके उसका जूस निकाल ले और आखों पर 15 मिनट तक लगा कर रखें यह सूजन और डाक सकल को कम करने के साथ जुड्यां भी कम करता है टमाटर टमाटर आखों की नीचे की तवचा की रंगत को सुधारने में मदद करता है टमाटर के पल्क में नीबू का रस मिला कर और हलती मिला कर इस पेश्ट को आँखों की नीचे लगाए इसे 20 मिनट लगा रहने दें टी बैक आँखों की ठकावट को दूर करने के लिए टी बैक प्रभावी होते हैं जब आप एक बार टी बैक क अस्तमाल करें फिर उसे फ्रीजर में ठंडा होने के लिए रख दें जब यह अची थरह से ठंडे हो जाए तो फिर 15 मिनट तक इसे आंखों पर लगा कर रखें यह डाक सकल को कम करने में भी मदद करते हैं तो दोस्तों यह थी हमारे आज की वीडियो उम्मीद करती हूं दो अब आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारे चैनल अनमोल वचन को लाइक को सब्सक्राइब जरूर कर लें थैंक्यू